आपंक्या माज को सिल करो भेनी जी लाज मालिक मनमानी बंद करो सात्रों पे-जुल्म बंद isम करो कि असकी लाज मालिक सर्म करो प्रसास्निक मिली बहत मुर्दा पार क्या मामला है क्या क्यूं कर रहे हैं आप पटना में नीजी लौज और नीजी कोचिंग का जो सोसन जुल मत्याच और आतंक बढ़ गया है उसके खिलाब आज हम लोग यहां तांत्रिपुर्ण तरीके से लोगतांत्रिक तरीके से हम अपनी मांगों को रखने आये हैं हमारे एक खोटे भाई जो इस तमाख्या लौज में राते थे इस लौज ओनर के बेटे के द्वारा उसको पुरी तरह से फीटा गया है और आये दिन पटना में यह घटना आमसी हो गई है चाहे वो नीजी लौज हो या नीजी कोचिंग हो हमारा एक ही सवाल है जो भी नीजी लौज है बिना रजिस्टेशन का किसी को भी सरकार चलाने का इजाज़त नहीं दे और दूसरा जो भी कोचिंग है जितने भी प्राइवेट कोचिंग है उन सारे कोचिंगों में परभावी तरीके से कोचिंग एक्ट और लौज में जो भारा का सवाल है, लोज में जो रेंट का सवाल है, वो निश्चित गिया जाए, सुविधा छात्रों के लिए क्या होगा, वो निश्चित गिया जाए, इन सवालों को ले करके, और इसके मालिक को जैल भेजने की हम मांग करते हैं, इस लोज को सील करने की मांग करते हैं, और जितने भी लोज हो, जाए वो बॉइज लोज हो, या गर्ल्स लोज हो, सारे लोजों के बारा आतंक फैला दिया गया है छात्रों के उपर, और छात्र डड़ से भाय से निकलने के लिए नहीं चाहते हैं, वो डड़े हुए हैं, साहमे हुए हैं, और कई घंटों से हम लोग य भगत है, आए दिन लोज में छात्र आत्महत्या करने पे मजबूर होता है, सुसाइड करता है, और उस केस को दबा दिया जाता है, कई ऐसी घटनाएं, भाल के दिनों में घटती आ रही है, सरकार चुप है, जहां की परसासन चुप है, लेकिन हम लोग चुप नहीं हम छात्रों से आवान करते हैं, अपने हग के लिए तो कम से कम, अपने स्वसन के खिलाफ, अपने जुल्म और अत्याचार के खिलाफ तो आवाज उठाईए, निकलिए, सिर्फ घर में काईद होकर के रहिएगा, तो ये जुल्म अत्याचार बरता रहेगा, और इसके सिकार आप होईएगा, आपके घर, परिवार के सदस, जो पटना में परने के लिए आते हैं, वो होंगे, अगर दस मिनट के अंदर यहाँ पर सासन नहीं आती है, तो हम लोग ठाना का जाकर के घहराओ करेंगे, यहाँ का जो संबंदी ठाना है, बहादूरपुर, हम उसका जाकर क एक मामला सामने आया था, उसमें क्या कुछ कहेंगा? नत्याचार के खिलाब मजगूती से आवाज उठाए हम आग रह करेंगे सभी साथियों से आवान करेंगे आज अगर आप चुप बैठे हैं तो कल आप इसके सिकार होंगे अपनी बारी का इंतिजार कीजिए नहीं तो इस छात्र के साथ जो जुल्म हुआ है इसका साथ देने यहां आईए और हम लोग ठाने पे जाकर के अपनी मांगों से और ठाने पे मांग नहीं हम ठाना का गहराओ करेंगे इतने देर तक आप क्यो नहीं आया है छात्रों का सूध लेने आप किसके लिए हैं और दरूरत परी तो हम DGP से मांग करेंगे ऐसे निकम में ठाना परव जैसे मांग करेंगे जो ऐसे लिश्क्रिया ठाना परवारी जो छात्रों पे जुल्म होता है और ठाना पर बैठे राते हैं उसके खिलाब आप सक्त करवाई कीजिए आप छात्रों के हीते सी है वतना के DGP विहार के DGP से छात्रों को उमीद है हम मीडिया के माध्यम से DGP से एक ठाना परवारी पर वजक्त करवाई किजिए और हम लोग अभी ठाना का घेराओ करने जाहेंगे चारब कुमार नाम है छात्र का और एक ही छात्र नहीं आए दिन हम छात्र संगठन चलाते हैं हमें पता है दीन रात किसी कोचिंग से किसी न किसी लॉज से किसी ना किसी गल्ब सॉस्कल से फौन आते रहता है भाईया यहां हमें मारा जा रहा है यहां बारा के लिए हमें भगाया जा रहा है यहां कोचिंग में पैसे कम है उसके लिए भगाया जा रहा है